Hello students, welcome back to my YouTube channel. मैं alish madhani आज आपको जो हमारा नया सीरीज है एक नई सोच एक नई पहल के अंदर मैं आपको आज क्वाड्रेटिक के पेपर सॉल्यूशंस कराने वाला हूं। जो लोग ने पुराने चैप्टर्स के पेपर सॉल्यूशन है जैसे कि पॉलिनोमियल आ गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, तो ये सारे चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, तो आप जाकर देखो। ये सीरीज काफी अलग है, इसके अंदर हम पेपर सॉल्यूशंस के साथ साथ ऑब्जेक्टिव्स का भी सॉल्यूशंस करवाते हैं और ये पूरा जीएसईबी बेस्ड है, तो आपको काफी मजा आएगा। साथ ही साथ एक और एक खुशखबरी देता हूं, इसके जो पीडीएफ है वो भी मैं आप तक लेकर आता हूं मेरी टेलीग्राम चैनल के ऊपर। मतलब मैं जो भी यहाँ पर सॉल्व करूंगा आपको ये सारी पीडीएफ मेरी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और मेरी टेलीग्राम चैनल का जो भी नाम है वो भी आपके स्क्रीन पर है ही, creative education classes. साथ ही साथ उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर लिंक से ज्वाइन नहीं हो रहा है तो आप टेलीग्राम पर जाके सर्च करोगे creative education classes, तो वहां से आप ज्वाइन कर लेना, आपको पीडीएफ मिल जाएंगी। मतलब आपको जो बाहर से इतने सारे बुक्स खरीदते हो वैसा जो सॉल्यूशंस होता है वो मैं आपको टेलीग्राम पर पूरा ऐसे ही दे रहा हूं जिससे आपकी हेल्पफुल हो सके इस कोविड नाइनटीन के सिचुएशंस के अंदर। दूसरी बात, ये मैं ईयर वाइज आपको बताऊंगा कौन से कौन से सम आए हैं। आज हम शुरुआत करने वाले हैं Quadratic Equation की। अब Quadratic Equation में ऐसा है कि लिमिटेड चीजें निकाली है। पहले तो रिडक्शन बताओ, तो रिडक्शन के अंदर आपको क्या-क्या निकाला, तो रिडक्शन के अंदर कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड निकाली, फिर थोड़ी बहुत और चीजें सम्स निकाले। लेकिन आप देखो, जैसे कि आप पहला ही सम अगर देख रहे हो जुलाई 2018 का जो आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, उसके अंदर आप बोलोगे सर इस टाइप का सम निकल गया है। देखो पर्टिकुलर वो सम निकाला है, कॉन्सेप्ट नहीं निकाला है। कहने का मतलब कि एग्जाम के अंदर कॉन्सेप्ट तो है ही, Quadratic Equation के जो भी फैक्टराइजेशन मेथड है या क्वाड्रेटिक मेथड है वो सारे कॉन्सेप्ट तो है ही, बस टेक्स्ट बुक में से टाइप जो सम था वो सम निकाल दिया। ऐसा सम निकाला जरूरी नहीं है, वो लोग ने सिर्फ बोला कि ये सम मत करना, लेकिन दूसरे सम भी तो है, उसके जैसे एग्जाम्पल्स हो गए या दूसरे वर्ड प्रॉब्लम्स हो गए, वो सारे भी तो है, तो वो सारे आपको यहाँ पर पढ़ा, पढ़ाने वाला हूं। तो चलिए आपको ये थोड़ा बहुत मैंने कॉन्सेप्ट के बारे में बताया। अब मैं डायरेक्टली शुरुआत करता हूं जुलाई 2018 के सम से। क्या दिया हुआ है, sum of area of two square is 400, If the difference between their perimeter of this square is 16 meter, then find the length of both square. यहां पर हमारे पास दो स्क्वायर है और दो स्क्वायर के लिए हम लोग को क्या बोला है, दो स्क्वायर के लिए आप लोग को उसकी लेंथ फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं क्या करता हूं, अब देखो एक स्क्वायर बड़ा होगा और एक स्क्वायर छोटा होगा, तो आप बोलोगे आपको सर कैसे पता चला, तो देखो यहां पर लिखा है डिफरेंस। डिफरेंस मतलब क्या होता है, बड़े में से छोटा माइनस होता है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा let, let bigger bigger square bigger square be x, smaller smaller square smaller square be y, ठीक है। अब क्या दिया है, sum of the area of two square is 400। Sum करना है, एडिशन करना है, किसका, एरिया ऑफ टू स्क्वायर का, मतलब दोनों स्क्वायर का एडिशन, लेकिन उसके किसका एडिशन, एरिया का एडिशन करना है। तो यहां पर क्या आएगा, area of, area of two squares, area of two squares is 400 metre square. Area of two square मतलब sorry sum of area of, है ना, सम ऑफ, यहां सम ऑफ लिखना, यहां पर आप ऊपर लिख देना सम ऑफ, ठीक है, sum of area of two square is 400। तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा x square plus y square is equal to 400। अब आपको कंफ्यूजन होगा, सर ये एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर कहां से आया, तो देखो एरिया बोला है और area of, area of square का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है लेंथ स्क्वायर। इसके लिए मुझे, जैसे कि मैंने बिगर स्क्वायर की जो लेंथ थी, बिगर स्क्वायर बी एक्स, मतलब लेंथ ऑफ बिगर स्क्वायर, हाँ बिगर स्क्वायर मतलब क्या, उसकी लेंथ, बिगर स्क्वायर की जो लेंथ थी वो एक्स ली है और स्मॉलर स्क्वायर की क्या ली है मैंने, वाई ली है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, x square plus y square और उसका एडिशन, उसका एडिशन कितना होता है 400। If the difference between their perimeter of this square is 16 meter, क्या बोला है हम लोग को, डिफरेंस बोला है। डिफरेंस मतलब क्या, माइनस करना, लेकिन किसका माइनस करना है, पेरीमीटर का माइनस करना है। कहने का मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, पेरीमीटर का माइनस करना पड़ेगा। तो देखो the difference, difference between, difference between the perimeter, the perimeter is 16 metre. तो देखो बड़े में से छोटा माइनस होगा। अब पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है? पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है? पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है फोर एल, मतलब चार साइड का प्लस करना, length plus length plus length plus length, तो कितना हो जाता है? फोर एल हो जाता है। तो यहां पर फॉर्मूला क्या बनेगा? फोर एक्स, बिकॉज लेंथ को मैंने क्या लिया है? एक्स, डिफरेंस लेना है मतलब minus four y is equal to कितना हो जाएगा? सिक्सटीन। फोर कॉमन आ जाएगा तो फोर कॉमन आ गया तो ब्रैकेट में क्या बचेगा? X minus y is equal to sixteen. तो यहां पर क्या आ जाएगा? यहां पर आ जाएगा x minus y is equal to sixteen upon four, तो फोर वन जा और ये हो जाएगा फोर फोर जा। मीन्स आपका आंसर क्या आ जाएगा? आपका आंसर आ जाएगा x, आपका आंसर आ जाएगा x minus y is equal to four. Name it as equation two, two और ये वन। अब अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करते हो तो देखो ये माइनस है, अगर मैं इसकी साइड चेंज करूंगा तो x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? फोर प्लस वाई, मतलब x इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? फोर प्लस वाई। तो मैं क्या करने वाला हूं, इक्वेशन वन के अंदर x plus four plus y use करने वाला हूं। तो देखो मैं कैसे करूंगा, फ्रॉम सेकेंड, फ्रॉम सेकेंड हमारे पास क्या है, x square plus y square is equal to four hundred है। हम लोग अगर यहां पर रखते हैं तो क्या हो जाएगा, यहां पर इसका आंसर आ जाएगा आपका x की जगह पर कितना रखना है, four plus y whole square, ठीक है, plus y square is equal to कितना रखना है, फोर हंड्रेड। अब देखो यहां पर ये जो पार्ट है इसको ओपन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको ओपन करने के लिए आप लोग को a plus b whole square का यूज करना पड़ेगा। तो a plus b whole square क्या है, a square plus two a b plus b square. तो देखो मैं इसको ओपन करता हूं, अगर हम लोग इसको ओपन करते हैं तो क्या आ जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, एक ही जगह पर फोर रखा तो eight plus eight y plus y square plus y square is equal to कितना हो जाएगा, फोर हंड्रेड। ये यहाँ पर आपका ऐसे दोनों सेम है, तो अगर हम इसको प्लस करेंगे तो y square plus eight y plus sixteen is equal to कितना आ जाएगा, टू वाई स्क्वायर होगा ना, प्लस करेंगे तो, और इज इक्वल टू फोर हंड्रेड। अब हम लोग क्या करते हैं, देखो मैं सिंपल करता हूँ, टू को कॉमन ले लेता हूँ। तो अगर मैं टू को कॉमन लेता हूँ तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, y square plus four y plus two eight ज़ा सिक्सटीन इज इक्वल टू फोर हंड्रेड। तो अब अगर हम लोग यहाँ पर y square plus four y plus eight is equal to कितना आ जाएगा, फोर हंड्रेड अपॉन टू। तो ये कितना आंसर आ जाएगा, ये आ जाएगा y square plus four y plus eight divided by two, तो कितना आ जाएगा, आ, ये आ जाएगा टू हंड्रेड, ये आ जाएगा आपका टू हंड्रेड। तो अब टू हंड्रेड टू हंड्रेड। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसको यहाँ पर इसको ऐसा थोड़ा बॉक्स बना देते हैं, ये आपको जस्ट याद रखने के लिए है। तो यहाँ पर आपका आ जाएगा y square plus four y plus eight minus two hundred is equal to zero. तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा y square plus four y plus minus क्या होगा, minus minus one ninety two is equal to zero. अब इसके फैक्टर्स लाने पड़ेंगे, ऐसा नंबर ढूंढना पड़ेगा कि आपका मल्टीप्लाई करने पर माइनस वन नाइन्टी टू आना चाहिए और एडिशन सब्ट्रैक्शन करने पर फोर आना चाहिए। तो वन नाइन्टी टू किसके टेबल में जाता है वो देखना पड़ेगा। देखो फैक्टर्स निकालने में बहुत सारे जन गलती करते हो, फटाफट आपको क्या करने का, ये जो आपका फैक्टर्स निकालने का होता है ना वो हिसाब से आपको निकाल लेने का। तो देखो वन नाइन्टी टू, तो टू नाइन जा, टू नाइन जा कितना हो जाएगा, टू नाइन जा एटीन नाइनटी सिक्स, फिर क्या हो जाएगा टू, टू फोर जा और ये एट, फिर अगेन टू, फिर ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा फोर, फिर ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा ट्वेल्व, फिर ये टू और फिर ये कितना हो जाएगा सिक्स, ये टू और ये थ्री और ये थ्री और ये वन, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, थ्री थ्री जा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्सटीन माइनस ट्वेल्व। देखो इसका फैक्टर कितना गिरा, इसका फैक्टर आया सिक्सटीन और ट्वेल्व, तो मेरे को डायरेक्ट फैक्टर मिल गया। अब देखो मैंने अनुमान लगाया, मतलब मैंने यहाँ पर सॉल्व किया है, आप लोग को जैसे इसको फैक्टर फाइंड कर सकते हो वैसे करने का। तो क्या हो गया, y square is equal to plus sixteen y minus twelve y minus one ninety two is equal to zero. दो दो की पैर बना लो, ठीक है। अब देखो ये मिक्स मत कर देना, थोड़ा अलग कलर से यहाँ पर लाइन कर देता हूँ ताकि आपको ध्यान रहे। ये हम लोग ने एज अ रफ वर्क इसका यूज किया है। तो यहाँ पर ये आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका वाई स्क्वायर, ये कितना आ जाएगा वाई स्क्वायर, एक मिनट, वाई स्क्वायर और कॉमन क्या आएगा, कॉमन सिर्फ आएगा वाई, ब्रैकेट में बचेगा वाई प्लस सिक्सटीन। यहाँ पर कॉमन क्या आएगा, यहाँ पर कॉमन आएगा माइनस ट्वेल्व, ब्रैकेट में क्या बचेगा वाई प्लस सिक्सटीन। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा y माइनस ट्वेल्व और y प्लस सिक्सटीन, ठीक है। तो इन शॉर्ट इसका आंसर कितना आ जाएगा, देखो यहाँ पर जीरो लगा देना, इक्वल टू जीरो है, इक्वल टू जीरो है, तो फाइनल आंसर कितना आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा, आपका आंसर कितना आ जाएगा y is equal to twelve and y is equal to sixteen. अब देखो y ट्वेल्व आया और ये आया माइनस सिक्सटीन, तो आप किसको सिलेक्ट करोगे, लेंथ length can not be, can not be negative, वो नेगेटिव नहीं हो सकती। सो देयरफॉर, देयरफॉर क्या हो जाएगा, therefore length of, length of smaller side, length of smaller side, smaller square, छोटे स्क्वायर इज 12 सेंटीमीटर, है ना, 12 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर ही है ना, एक बार चेक कर लेते हैं, मीटर में है, मीटर है तो आपको सेंटीमीटर नहीं लिखना है, सेंटीमीटर गलत गिना जाएगा, मीटर है तो इसको इरेज कर देते हैं और ये आ जाएगा मीटर। तो वो 4 ज्यादा था, जैसे हम लोग ने देखा था x is equal to 4 plus y था, तो उसमें 4 प्लस करना पड़ेगा, and therefore length of, length of bigger square, length of bigger square, length of bigger square is, is 16 metre. उसमें क्या करना, 4 प्लस कर देना। सो आई होप आप लोगों को ये पहला सम जो जुलाई 2018 का था आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ओके, ओके, तो अब हम लोग नेक्स्ट सम पर जाते हैं। मार्च 2018 क्या दिया हुआ है, if the price of sugar is decrease by rupees 5, one can buy 1 KG more sugar in 150 rupees. What is the price of sugar? आपको किसकी प्राइस निकालनी है, शुगर की प्राइस निकालनी है। तो देखो क्या करना पड़ेगा आपको, सबसे पहले आपको शुगर की प्राइस निकालनी है। Let price of, price of sugar, price of, price of sugar be X, ठीक है। अब देखो पहली कंडीशन क्या है कि अगर एक जन, यहां पर है ना क्वेश्चन घुमाया है, ये सेकंड कंडीशन है। कहने का मतलब ये है कि अगर शुगर की प्राइस डिक्रीज नहीं होती तो शुगर की प्राइस क्या है वो निकाल के बताओ। मतलब कहने का मतलब ओरिजिनल प्राइस निकालनी है। What is the price of sugar, मतलब उसकी ओरिजिनल प्राइस क्या थी। तो कहने का मतलब 150 रुपए की वो अगर एक्स प्राइस की शुगर खरीदता है 150 रुपए में, तो उसको कितना मिलता, उसको कितना केजी मिलता। समझ में आ रहा है बात? मतलब उसको कितना किलो मिलेगा अगर वो 150 देगा। जैसे आपकी 1 किलो शुगर की प्राइस 50 रुपए है, तो आपने दुकानदार को बोला कि भाई 150 की दे दे, तो कितना केजी मिलेगा, 3 केजी मिलेगा। तो वैसे हमको कैलकुलेट करना है कि भाई उसको कितना केजी मिल रहा है। अब ये 1 केजी मोर लिखा है ना, ये जो 1 केजी मोर लिखा है, व्हाट इज दैट, वो जो चीज है वो क्या है वो आपको समझाऊं कि 1 किलो ज्यादा मतलब कहने का मतलब ये है कि ये जो है वो उसको ज्यादा मिल रहा है। अब जैसे कि मान लो आप मार्केट गए, दूसरे पहले दिन लेकर आए, आपको 150 का शुगर पड़ा, बराबर, और आपको 3 केजी आया, लेकिन दूसरे दिन गए वही 150 में आपको 4 किलो मिल गया, 25 रुपया 5 रुपया डिक्रीज हो गया था, मतलब 25 रुपया डिक्रीज हो गया था, तो आपको 4 किलो मिल गया, तो 1 किलो ज्यादा मिला। ऐसी कंडीशन हमको दी है। तो हम लोग यहां पर क्या लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे वन कैन, देखो सबसे पहले लिखने का one can buy, one can buy one, one can लिखना है यहां पर, one can buy 150 upon x K G sugar, sugar, one can buy 150 KG of sugar, sugar in rupees 150। ठीक है, मतलब दुकानदार को 150 दे, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, तो वो क्या करेगा, आपकी 1 किलो के भाव के हिसाब से लेगा। अब वो 1 किलो का भाव मुझे पता नहीं है, वही हमको फाइंड करना है कि प्राइस ऑफ शुगर है कितना, तो बराबर वो उसको इतना केजी मिल सकता है। Now if, if price is, price is decrease, decrease by, decrease by 5 rupees, कितने रुपीस से डिक्रीज हुआ, 5 rupees, then, then one can, one can buy 150 upon x minus 5, 150 upon x minus 5 kg in rupees 150। मतलब प्राइस उतना ही है, वो खरीद तो 150 की रहा है, लेकिन उसको कितना 150 upon x minus 5 KG ज्यादा आ रहा है। अब आप लोग सोचोगे सर कैसे पॉसिबल है, तो भाई आपका प्राइस डिक्रीज हुआ, प्राइस घटा तो आपको चीज ज्यादा मिलेगी। मैंने एग्जांपल दिया कि पहले दिन गए कि भाई उसका प्राइस आपने 50 रुपये था, लेकिन बाद में दूसरे दिन डिक्रीज हो गया, 3 किलो नहीं 4 किलो मिला, तो आपको ज्यादा मिलेगा, प्राइस डिक्रीज होगा। अब वो दोनों का डिफरेंस आपको दिया है 1 केजी मोर। तो यहां पर आपको क्या लिखना पड़ेगा, यहां पर आपको ऐसा लिखना पड़ेगा कि वन कैन, एक minute, one can get, one can, sorry can लिखना रह गया, one can buy 1 KG more, 1 KG more sugar, 1 KG more sugar, 1 KG more sugar if decrease in price, decrease in price, therefore, अब यहां पर ध्यान देना, अब देखो प्राइस कम है, मैं देखो इस, ये वाली कंडीशन को K1 लेता हूं और ये वाली कंडीशन को K2 लेता हूं। प्राइस कम है, शुगर किलो ज्यादा आएगी, मतलब K2 प्राइस ज्यादा है, शुगर कम आएगी, मतलब K one, K two, K two kilo है, वो मुझे पता नहीं उसने कितना खरीदा है, के टू और के वन, और दोनों के बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है, 1। जैसे मैं बार बार एग्जांपल दे रहा हूं कि पहले दिन गए 3 किलो लेके आए, दूसरे दिन गए 4 किलो मिला, तो दोनों के बीच में डिफरेंस कितने का था, 1 किलो का। ओके, तो अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो के टू है उसकी जगह पर वैल्यू रखते हैं और ये जो के वन है ये मैंने बनाया है आपको समझाने के लिए, आपको एग्जाम में ऐसा नहीं करना है। तो देखो के टू की वैल्यू क्या है, के टू की वैल्यू है 150 upon 150 upon x minus five minus K one की वैल्यू कितनी है, 150 upon x is equal to 1। ठीक है, अब इसको हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस करेंगे। तो जैसे कि मैं यहां पर इसको क्रॉस करता हूं, इसको मैं क्रॉस करता हूं तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 150। एक काम करो, पहले क्रॉस करने से पहले एक सिंपल आइडिया देता हूं, 150 को कॉमन निकाल लो, तो 150 अगर कॉमन आ जाएगा तो ब्रैकेट में बचेगा x minus 1 upon x minus five, 1 upon x is equal to 1। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 150 एक्स माइनस, अब देखो माइनस है, साइन सबकी चेंज होगी, minus x plus five upon x square, x square minus five x is equal to 1। अब यहां पर क्या हो जाएगा, plus x minus x cut, तो यहां पर क्या बचेगा, यहां पर आपका 150 और यहां पर 5, और ये अगर यहां पर जाएगा तो x square minus five x. अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो फिफ्टीन फाइव जा, फिफ्टीन फाइव जा कितना हो जाएगा, फिफ्टीन फाइव जा हो जाएगा 750 x square minus five x. अब ये प्लस है, साइड चेंज करो तो माइनस हो जाएगा, तो x square minus five x minus seven fifty is equal to zero. अब ऐसा फैक्टर ढूंढना है कि मल्टीप्लाई करने पर 750 आना चाहिए, एडिशन सब्ट्रैक्शन करने पर 5 आना चाहिए। ट्वेंटी फाइव थर्टी जा क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव थर्टी जा। देखो आपको फैक्टर निकालने पड़ेंगे, मुझे तो फैक्टर पता था इसलिए। तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स प्लस कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा thirty x minus seven fifty is equal to zero. अब देखो प्लस माइनस में गलती है, बिकॉज यहाँ माइनस लाना है तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर माइनस रखना पड़ेगा, यहाँ पर प्लस। दो दो की पेयर बनाओ, क्यों, बिकॉज बड़ा नंबर माइनस था इसलिए यहाँ पर भी माइनस, ये माइनस में लाना था ना। तो अब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x, x plus twenty five, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका माइनस माइनस थर्टी, सॉरी यहां पर क्या कॉमन आएगा, यहां पर आपका कॉमन आएगा यस माइनस थर्टी, ब्रैकेट में क्या बचेगा x plus twenty five is equal to zero. So x minus thirty और ये bracket x plus twenty five is equal to zero. तो x का आंसर कितना आ जाएगा, x का आंसर आ जाएगा थर्टी और x का आंसर कितना आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव। तो आपको तो ओरिजिनल प्राइस फाइंड करनी थी कि भाई शुगर की एक्चुअल प्राइस कितनी है, तो actual price, the price, therefore price of sugar, price of sugar is rupees how much, thirty. मतलब उसकी प्राइस, शुगर की प्राइस कितनी थी, शुगर की प्राइस थी थर्टी रुपीज। और अगर आपको पूछा होता कि कितनी कम हुई, पांच रुपए कम हुई थी, तो पच्चीस रुपए उसकी एक्चुअल प्राइस थी कम होने के बाद वाली। एक्चुअल प्राइस थर्टी है और कम हो गया तो कितना हो गया, कम हो गया तो वो पच्चीस रुपए हो गई। तो आई होप आप लोगों को ये वाला सम भी समझ में आया होगा। अच्छा, नेक्स्ट सम देखते हैं। नेक्स्ट सम के अंदर क्या दिया हुआ है, a plane took off one hour late from Vadodara to reach the distance of twelve kilometre per hour, its speed is increase by hundred kilometre per hour, find usual speed. यहाँ पर एक यूनिट मिस्टेक है, ये पर आवर नहीं आएगा बिकॉज वो जो डिस्टेंस है ना वो ट्वेल्व किलोमीटर है, तो यहाँ पर ये आवर्स नहीं आएगा, सिर्फ ट्वेल्व किलोमीटर का डिस्टेंस कवर किया है। देखो ऐसे सम काफी बार एग्जाम में आते हैं, रिलेटेड टू द ट्रेन भी आपको आ जाते हैं। तो यहाँ पर क्या दिया है, अ प्लेन टुक ऑफ, मतलब प्लेन निकला लेकिन एक घंटा late, one hour late from Vadodara, late निकला है और डिस्टेंस कितना है ट्वेल्व किलोमीटर, और उसने उसकी स्पीड बढ़ाई। क्यों? क्योंकि वो लेट निकला था तो उसको स्पीड बढ़ानी पड़ी। और फाइंड इट यूजुअल स्पीड, हमको क्या फाइंड करना है, हमको फाइंड करना है यूजुअल स्पीड, उसकी क्या करनी है, फाइंड करनी है, ठीक है। तो अब मैं आप लोग को बताता हूं कैसे फाइंड करोगे। देखो इसमें मैं मेरी ट्रिक लगाता हूं, बहुत ही इजी ट्रिक है। सबसे पहले यूजुअल मतलब उसकी ओरिजिनल स्पीड कितनी थी, कि ताकि उसको स्पीड नहीं बढ़ानी पड़े, तो ओरिजिनल स्पीड कितनी थी। तो देखो let, let usual, usual speed, usual speed be x, ठीक है। अब पहली कंडीशन लेते हैं, if, if plane, if plane travel with usual speed, कौन से स्पीड से जाएगा, if plane travel with usual speed then T one, आपको है ना टोटल टाइम नहीं दिया इसलिए मैं टी वन, डिस्टेंस कितना है बारह सौ अपॉन एक्स। अब आप लोग सोचोगे सर ये कैसे बनाया, तो you should remember this formula, time is equal to distance upon speed.
तो हमारे पास टाइम नहीं है, जब वो यूजुअल हमें पता नहीं है, हमें डिफरेंस पता है, एक घंटे का वो लोग का लेट पड़ा हुआ है, और बारह सौ, बारह सौ बराबर अपॉन कितना आ जाएगा एक्स। जैसे अभी वो किलोग्राम वाला देखा ना, वैसा ही सिमिलर सम है। नेक्स्ट बताता हूं, if, if plane travels, travels with increase in speed, increase in speed, increase in speed, then, then T2 is equal to, T2 is equal to 1200 कितना हो जाएगा, 1200 अपॉन x plus 100, because उसने स्पीड क्या की, बढ़ा दी। अब यहां से ध्यान देना, यहां से मेरी बात ध्यान से सुनना। अब आप लोग, अगर आपकी स्पीड ज्यादा है, अगर आपकी स्पीड ज्यादा है तो टाइम क्या लगता है, टाइम कम लगता है, मतलब टी एल रखते हैं उसको, टाइम लेस। और अगर स्पीड कम है तो टाइम क्या लगता है, टाइम ज्यादा लगता है। तो हमें जो बताने में आया ना वन आवर लेट पड़ा है, वो कहने का मतलब ये है कि दोनों जो टाइम पर पहुंचता था उसमें एक घंटे का डिफरेंस हो गया। मान लो प्लेन को पहुंचना था साढ़े आठ बजे, वो पहुंचा साढ़े नौ बजे, तो वो दोनों के बीच में जो टाइम का डिफरेंस आया ना वो वन आवर का आया है, एक घंटा देर पहुंच गया। ठीक है, मतलब एक घंटा वन आवर लेट हो गया है वो डेस्टिनेशन पर पहुंचने के लिए। तो मैं ये चीज से आपको क्या समझाने की ट्राई कर रहा हूं, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको, आपको यहां पर टाइम बड़े में से छोटा माइनस करो। मतलब जैसे कि ये टी टू था तो टी टू में कम टाइम लग रहा है, टाइम किसमें ज्यादा लग रहा है, अगर वो यूजुअल स्पीड से जाएगा तो, तो टी वन माइनस क्या करो टी टू और उसका एक घंटा, मतलब दोनों के बीच में एक घंटे का डिफरेंस आ गया है भाई, क्योंकि वो यूजुअल स्पीड से कर रहा है। अगर वो इंक्रीज करता टू रीच ऑन टाइम, उसको हंड्रेड किलोमीटर क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। ऐसा हमें बताया है कि अगर उसको टाइम पर पहुंचना है तो उतना इंक्रीज करो। तो वही चीज हम लोग कर रहे हैं कि भाई T one minus T two, because अगर वो यूजुअल स्पीड से जा रहा है तो उसको एक घंटा देर से पहुंचेगा, मतलब साढ़े आठ की जगह साढ़े नौ बजे पहुंचेगा। तो अगर उसको टाइम पर पहुंचना है तो उसको स्पीड बढ़ानी है, तो जैसे स्पीड बढ़ेगी टाइम कम होगा, तो इसलिए टी टू आया और ये टी वन आया, तो T one minus T two. अब क्या बोला है, टी वन, टी वन कितना है, बारह सौ अपॉन कितना हो जाएगा x माइनस बारह सौ upon x plus hundred is equal to one. अब तो देखो उसके जैसी इक्वेशन बन गई, जैसे मैंने के वन के टू बनाया था या के टू, वो आपको सोचना पड़ेगा, लेट पहुंचा है जल्दी पहुंचा है, वो थोड़ा देख के करना पड़ेगा। यहाँ लेट बोला था इसलिए इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, टाइम ज्यादा, सॉरी स्पीड ज्यादा टाइम कम, स्पीड कम टाइम ज्यादा, ठीक है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। 1200 कॉमन निकालो, 1200 कॉमन निकाला तो क्या हो जाएगा, one upon x minus one upon x plus hundred is equal to one. तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा 1200 और ये आ जाएगा एक्स प्लस हंड्रेड माइनस कितना आ जाएगा एक्स अपॉन कितना आ जाएगा upon x, x plus hundred, ठीक है, इज इक्वल टू वन। अब अगर मैं इसको आगे डिटेल में सॉल्व करूं तो क्या हो जाएगा, अगर मैं इसको डिटेल में सॉल्यूशन डालता हूं तो देखो ये प्लस एक्स माइनस एक्स तो आप लोग कैंसिल ही करवा दोगे, है ना, प्लस एक्स माइनस एक्स तो कैंसिल ही हो जाएगा। तो इसका हो कितना जाएगा, इसका हो जाएगा, ये हो जाएगा 12, वो एक दो और दूसरे दो, और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा हंड्रेड एक्स। मतलब मैंने इसको ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर दिया और फिर ये साइड है ना एक्स स्क्वायर और हंड्रेड, और इसको डिवाइड में था साइड चेंज करके मल्टीप्लाई, तो इसका कितना हो जाएगा x square plus hundred x minus, ये प्लस का माइनस एक दो तीन चार पांच, नहीं चार ही है ना, चार। अभी हम लोग को क्या बोला है, फैक्टर निकालने पड़ेंगे, तो इसके फैक्टर क्या आएंगे, इसके फैक्टर आएंगे x square plus hundred, plus नहीं आएगा, इसका आंसर आएगा minus four hundred x, sorry plus आएगा बिकॉज बड़ा नंबर है, और यहां पर आएगा minus three hundred x minus one lakh twenty thousand, है ना, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब देखो दो दो की पेयर बनाना, कॉमन निकालना, मैं डायरेक्ट फाइनल आंसर लिख रहा हूं, सिंप्लीफाई खुद करना। फाइनल आंसर आएगा, फाइनल आंसर आपका आएगा माइनस फोर हंड्रेड और दूसरा आएगा थ्री हंड्रेड। तो x कितना आ गया माइनस फोर हंड्रेड और x थ्री हंड्रेड। देखो सिंप्लीफाई आप लोग करोगे, अगर आपको नहीं आता है यहाँ इक्वल टू जीरो लगाना, यहाँ पर भी इक्वल टू जीरो लगाना, एक ही लाइन में लिखना, मेरे पास तो जगह कम थी, मैंने नेक्स्ट पेज का यूज नहीं किया है। तो x फोर हंड्रेड आ गया, माइनस फोर हंड्रेड और x आ गया थ्री हंड्रेड। कहने का मतलब ये है कि आपकी जो यूजुअल स्पीड थी, लास्ट में आप स्टेटमेंट लिख दोगे कि usual speed of the train is three hundred kilometre per hour, unit खास डालना three hundred kilometre per hour. So I hope ये वाला सम आप लोग को समझ में आ गया होगा। लगता है बोर्ड वाले ने अपना पागल समझा है, क्यों पता है? देखो यहां पर दे रहे कार, वहां पर दे रहे थे प्लेन, यहां पर दे रहे एक घंटा और यहां पर दे रहे दो सौ किलोमीटर, और वहां पर लास्ट सम में हमको दिया था बारह सौ किलोमीटर, ठीक है। और यहां पर दे रहे दस, वहां पर दे रहे थे सौ, मतलब घटा के दिया है, बाकी पूरा सम सेम है। Usual speed of the car he find करने बोला है, वहां पर बोला था usual speed of the plane, यहां पर तो सेम ही कंडीशन, यूजुअल स्पीड एक्स लेने की, पहली कंडीशन दो सौ अपॉन एक्स, दूसरे में बढ़ोतरी करने की, दस किलोमीटर पर। देखो बहुत ही आलसी होते हैं पेपर सेटर है ना, एक नंबर के आलसी होते हैं, याद रखना, एकदम आलसी लोग होते हैं। वो लोग क्या करते हैं, जितना हो सके उतना क्या बोलते हैं, सामने फटाफट फटाफट सॉल्यूशन, बिकॉज जो पेपर सेट करता है उसको एक सॉल्यूशन बनाना पड़ता है साथ ही साथ, तो जितना जल्दी वो लोग से निकलता है तो वो सिंपल सिंपल उसने देखो क्या कर दिया, इसको घटा दिया। अब ये घटेगा मतलब आंसर भी घटेगा, x is equal to forty और x is equal to minus fifty आएगा, ठीक है। मतलब आपका जो यूजुअल स्पीड होगी वो 40 किलोमीटर पर आवर होगी, बिकॉज 200 है ना तो 2000 हो जाएगा, और जिसकी वजह से ये फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, और इसकी वजह से ये आंसर आएगा 40 और माइनस फिफ्टी, ठीक है। आप लोग चेक कर लेना, आपको पता चल जाएगा। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट देखो क्या दिया है, the product of the ages of Sachin 8 years ago and 2 years later is 1200, find the present age of Sachin. Sachin भाई की एज निकालनी है। सचिन, सचिन भाई क्या बोलते हैं, सचिन भाई ऐसा बोल रहे हैं कि भाई 8 साल पहले, तो भाई उसकी एज के लिए पहले तो हमको पता नहीं है, तो let Sachin age be x, ठीक है, सचिन की एज एक्स हो गई। अब भाई सचिन ऐसा बोल रहा है कि 8 साल पहले, ठीक है, सचिन एज, बोल बोल भाई, 8 years ago, 8 years ago and 2 years later, 2 साल बाद, 2 इयर्स लेटर इज 1200, कितना है 1200। तो भाई 8 इयर्स अगो मतलब 8 साल पहले और 2 इयर्स लेटर, तो जैसे कि 8 साल पहले तो माइनस एट अगो, जैसे कि 8 साल पहले मैं छोटा था, जैसे मैं अभी मस्त यंग 24 साल का हूं, 24 में से 8 निकाल दो तो कितना बचा, 24 में से 8 निकाल दो 4, मतलब 20 और, और 20 निकाल दो, 16 साल का था मैं, ठीक है। और अगर 2 साल बाद, भाई मेरी 2 साल के बाद 26 साल की हो जाएगी, बराबर, तो 2 साल बाद दोनों का जब प्रोडक्ट करोगे, क्या बोला है सचिन भाई ने, क्या बोला है, प्रोडक्ट करो ना, हाँ product, Sachin 8 years ago and 2 years later is 1200, product of, यहां पर लिख देना प्रोडक्ट ऑफ, क्या करना है सचिन की एज का हमको प्रोडक्ट करना है, the product of Sachin age, multiply करो तो भाई 1200 आता है। अब आप लोग बोलोगे सर काफी यार इजी, अभी तो फटाफट सर फैक्टराइजेशन, चलिए काम शुरू करते हैं, अपना दाढ़ी करते हैं फटाफट। तो ये हो जाएगा x square plus two x minus eight x, और ये कितना हो जाएगा minus sixteen is equal to zero, बराबर है ना, एक्स इसको इसके साथ, इसको इसके साथ, ठीक है। तो फाइनल 1200, जीरो नहीं आएगा क्या, देखना फटाफटी में गलती मत कर देना, जीरो नहीं 1200 आएगा, ठीक है। अब 1200 कितना आंसर आएगा आपका, ये आंसर आएगा, आलसी के लोग ने क्या किया है यहाँ पर, x square minus six x minus sixteen minus बारह सौ, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा x square minus six x बारह सौ सोलह इज इक्वल टू जीरो। अब देखो ऐसा फैक्टर ढूंढना है कि मल्टीप्लाई करने पर बारह सौ आना चाहिए, बारह सौ सोलह आना चाहिए, और एडिशन सब्ट्रैक्शन करने पर आपका कितना आना चाहिए, एडिशन सब्ट्रैक्शन करने पर सिक्स आना चाहिए। तो क्या आंसर आएगा? तो अब देखो इसको क्या करना पड़ेगा, इसको हम लोग को फैक्टराइज करना पड़ेगा। तो फैक्टराइज करने के लिए ऐसा नंबर ढूंढना है कि मल्टीप्लाई करने पर आपका आना चाहिए, मल्टीप्लाई करने पर क्या आना चाहिए, मल्टीप्लाई करने पर आपका ट्वेल्व वन सिक्स आना चाहिए, एडिशन सब्ट्रैक्शन करने पर सिक्स आना चाहिए। तो ये आ जाएगा x square minus thirty eight x और plus thirty two x minus twelve one six is equal to zero. बात समझ में आ रही है? मतलब मैंने ये फैक्टर्स ऑलरेडी निकाल के रखे थे, मैंने आपको ये वाली मेथड जो बताई है वो वाली मेथड से इसको सॉल्व करना ताकि आपके आंसर इजीली आ जाएगा। अब मैं इसका डायरेक्ट आंसर बताता हूं। x का आंसर आपका आएगा थर्टी एट और x का आंसर आएगा आपका प्लस का क्या हो जाएगा माइनस थर्टी टू। फैक्टराइजेशन आप लोग करोगे, आप लोग इसकी प्रैक्टिस करोगे, बिकॉज मैं जितनी बार दिखा दूंगा कोई वैल्यू नहीं रहने वाली, आपको खुद ट्राई करना पड़ेगा। तो it mean सचिन की जो प्रेजेंट एज होगी वो कितनी होगी, सचिन की जो प्रेजेंट एज होगी, सचिन की प्रेजेंट एज थर्टी एट ईयर्स होगी, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया होगा। आप लोग अच्छे से सिस्टमेटिक इसको लिख लेना, मैं सिर्फ आपको यहाँ पर ये सम की आइडिया दी है। चलिए नेक्स्ट सम पर चलते हैं। नेक्स्ट सम क्या है, write the standard form of quadratic equation, find the roots three x square plus five root two x plus five, plus two is equal to zero. देखो हम लोग को क्या बोला है, स्टैंडर्ड फॉर्म लिखना है। देखो आप लोग है ना पढ़ते नहीं हो। Standard form of quadratic equation, standard form क्या है, a x square plus b x plus c is equal to zero. क्या आ जाएगा, plus c is equal to zero. अब क्या बोला है, फाइंड द रूट्स। रूट्स मतलब एक्स निकालने हैं इस इक्वेशन के क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। देखो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला का एक दूसरा नाम बताता हूं आपको, आगे देखने मिलेगा, उसका दूसरा नाम है जनरल फॉर्मूला, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होना अगर ये बोले तो। तो कैसे करते थे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में, सबसे पहले तो हमारे पास इक्वेशन दी है, उसे लिख लेते हैं three x square plus five root two x plus two is equal to zero. पहले मैं ना डिस्क्रिमिनेंट निकाल लेता हूं, मतलब डी निकाल लेता हूं, b square minus four a c. तो देखो बी कितना है, बी है five root two whole square माइनस फोर, ए कितना है थ्री, सी कितना है टू, फाइव का स्क्वायर कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, और देखो रूट टू का स्क्वायर तो root two into root two कितना आ जाएगा रूट फोर, और रूट फोर का कितना आता है टू, मतलब इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा टू। फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, तो कितना आ जाएगा फिफ्टी माइनस ट्वेंटी फोर कितना आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स। अब जैसे आपको याद होगा अगर d की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो ही अगर आप लोग आगे फाइंड करते हो, अगर नेगेटिव आती है तो फाइंड करते नहीं। इसका मतलब हमें दो रूट यहाँ पर निकालने पड़ेंगे, पहले मैं पॉजिटिव के लिए निकालता हूँ फिर नेगेटिव के लिए निकालूंगा। मीन्स आपको फॉर्मूला याद होगा, या तो दोनों साथ में बताता हूँ, x is equal to minus b plus और minus d upon two a, ये फॉर्मूला है, ठीक है। X is equal to minus b, minus b कितना है, माइनस बी का आंसर कितना है, बी का आंसर है minus five root two, plus और माइनस ये कितना है, ये है आपका थर्टीन, ये कितना आया है, ये आया है ट्वेंटी सिक्स अपॉन टू, ए का आंसर कितना है, ए का आंसर है थ्री, ठीक है। अब देखो मैं इसको ऐसे लिखता हूं, इसका आंसर कितना आ जाएगा minus five root two, five root two plus root twenty six upon six, एक आंसर हो जाएगा प्लस वाला, और minus five root two minus root twenty six, एक बार प्लस के साथ लेने का और एक बार माइनस के साथ, ये एक्स का दूसरा आंसर हो जाएगा। दैट्स इट। एकदम इजी सम था, इसमें तो कुछ लेने का नहीं था, सिर्फ एक स्टैंडर्ड फॉर्म लिखना था और ये बाकी दो मार्क्स का, मतलब एक मार्क्स का स्टैंडर्ड फॉर्म रखा होगा और बाकी ये पूरा मिला के दो मार्क्स, मतलब आपको तीन मार्क्स यहाँ पर मिल जाएंगे। चलिए नेक्स्ट सम पर चलते हैं। नेक्स्ट सम क्या दिया है, in a rectangle A B C D, in a rectangle A B C D, A B plus B C is 23, A C plus B D is 34, then find area of rectangle. सबसे पहले तो आपको रिमाइंड करा दूं एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या है। एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला है length into breadth. Area of rectangle का फॉर्मूला क्या है, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो जैसे कि मैं बताऊं यहाँ पर एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये मान लो आपने एक रेक्टेंगल बनाया, ठीक है, एक ऐसा रेक्टेंगल बना देते हैं ताकि बराबर, और उसको नाम दे देते हैं A B C D. A B और बी सी का आंसर है 23 और ए सी और बी डी कितना है 34। तो देखो मैं आपको बता दूं ये डायगोनल्स है, देखो ये रहे, ये आपके डायगोनल्स है ए सी और बी डी, ठीक है, ये डायगोनल्स है। तो डायगोनल्स हमेशा रेक्टेंगल में इक्वल होते हैं, तो in rectangle, in rectangle A B C D AC is equal to BD, because rectangle के डायगोनल्स हमेशा इक्वल होते हैं। Therefore AC plus BD is equal to कितना है 34। AC कितना दिया हुआ है, AC नहीं है लेकिन BD के बराबर है, तो AC plus AC is equal to कितना हो जाएगा, is equal to 34। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा 2AC is equal to 34। तो AC is equal to 34 upon 2। तो AC कितना आ जाएगा, AC आ जाएगा आपका टू वन ज़ा टू फोर्टीन, तो 17 सेंटीमीटर। AC कितना आ जाएगा, AC आ जाएगा 17 सेंटीमीटर। AC मिल गया। अब हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, तो देखो मैं एक ट्रायंगल का पार्ट अलग करता हूँ, यहाँ पर ध्यान देना, समझाने के लिए मैं अलग कर रहा हूँ इसको, ठीक है। तो अगर मैंने इसको अलग किया तो AB कितना है, तो देखो अगर मैं AB, AB x लेता हूं तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 23 माइनस एक्स। कैसे हुआ, जैसे कि मैं यहां पर साइड पर आपको करके बताता हूं कि AB plus BC is equal to 23 है। मान लो मैंने इसको x plus BC is equal to 23 बोला, मतलब ये आपका x है AB, तो BC कितना हो जाएगा, BC is equal to कितना हो जाएगा 23 माइनस एक्स। तो ये प्लस था, साइड चेंज की तो माइनस हो गया। अब डायरेक्टली हम लोग यहाँ पर रखेंगे, यहाँ पर देखो आपका पॉइंट C है, यहाँ पर आपका पॉइंट B है और यहाँ पर पॉइंट A। AC कितना मिला है, AC 17 मिला है और ये 90 है। तो what we are going to do, we are going to use Pythagoras theorem. क्या यूज करने वाले हैं, पाइथागोरस थ्योरम यूज करने वाले हैं। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या है, 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या होती है, हाइपोटेनियस, तो that is AC square is equal to BC square plus क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा AB स्क्वायर। AC कितना है, AC आएगा 17 square is equal to AB कितना है, BC कितना है, BC है 23 माइनस एक्स होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस AB कितना है, AB है एक्स स्क्वायर। 17 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 289 इज इक्वल टू, इसको कैसे ओपन करोगे, तो यहाँ पर आपको देखो रेड पेन, रेड से मैं आपको लिख के बताता हूँ, a minus b whole square से ओपन करेंगे, a square minus two A B plus क्या करना पड़ेगा, प्लस बी स्क्वायर करना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 23, मतलब कहने का मतलब ये कितना आ जाएगा 23 का स्क्वायर, 23 का स्क्वायर कितना होगा भाई, मल्टीप्लाई करके हमें चेक करना पड़ेगा, एक ही मिनट अभी करते हैं, 23 इंटू 23 कितना आ जाएगा 529, ठीक है, ब्लैक पेन का यूज करता हूँ, 529 माइनस कितना करना पड़ेगा 23 इंटू 2 forty six x, आपको याद होगी identity, plus x square plus क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब देखो मैं क्या करने वाला हूं, अब पहले तो इसको सही फॉर्म में लिख लेते हैं, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर तो two x square minus forty six x plus five twenty nine plus का क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो minus two eighty nine is equal to zero. So अब हम लोग क्या करेंगे, इसको सॉल्व करते हैं, तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आंसर आएगा, इसको two x square minus forty six x और ये कितना आ जाएगा plus minus plus two forty, कितना आ जाएगा two forty, two forty is equal to कितना आ जाएगा two forty is equal to zero आ जाएगा। अब क्या करेंगे, टू कॉमन निकालते हैं ना बच्चों, तो टू कॉमन करेंगे तो x square minus twenty three x, twenty three x और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा one twenty is equal to zero. अब भाई यहाँ पर एक सौ बीस, तो इसको कैसे करोगे, तो ये मल्टीप्लाई का पहले डिवाइड कर दो फिर आगे का बताता हूं। तो x square minus twenty three x और प्लस ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका सिक्सटी, नहीं सॉरी ये तो वन ट्वेंटी आएगा, वन ट्वेंटी इज इक्वल टू कितना होगा जीरो। अब देखो इसको हम लोग को यहाँ पर फैक्टराइज करना पड़ेगा। देखो मैंने ऑलरेडी एक फैक्टराइजेशन यहाँ पर ट्राई कर चुका था, तो यहाँ पर वन ट्वेंटी को फैक्टराइज करते हैं तो टू सिक्स जा सिक्सटी, टू थर्टी जा, ठीक है ध्यान से देखना, फिर टू फिफ्टीन जा, फिर थ्री फाइव जा और ये कितना हो जाएगा थ्री फाइव वन जा, तो ये हो जाएगा फाइव टू जा टेन और थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा twelve, ten plus twelve twenty two होगा, तो ये भी नहीं चलेगा आप लोग का। आ, ये वाला करते हैं, थ्री टू जा सिक्स, फाइव टू जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, ये भी नहीं चलेगा आपको, कैसे भी करके फिफ्टीन और ये कितना है टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, या फिफ्टीन एट जा, है ना। यहाँ पर आ जाओ, फैक्टर्स खाली निकाल देता हूं। तो यहाँ पर क्या करोगे, x square minus fifteen x minus eight x, थोड़ा दिखेगा नहीं आप लोग को, मेरा विंडोज एक्सपायर्ड हो गया इसलिए, और इज इक्वल टू जीरो, ये देख लेना फिफ्टीन एट सा। अब इसके आगे का फैक्टराइजेशन का काम आप लोग कर दोगे, ठीक है। देखो मैं फैक्टर्स इसलिए बता रहा हूं ताकि आपके नॉलेज में रहे कि फैक्टर्स कैसे निकालते हैं। तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, और ये फैक्टर्स निकाल के इसका फाइनल आंसर निकाल के आप लोग पूरा कंप्लीट करोगे और लास्ट में लिखोगे एरिया, मतलब लेंथ क्या होगी, जो भी बड़ी आएगी वो आपकी लेंथ होगी। तो लेंथ कितना लेने का, फिफ्टीन इंटू कितना हो जाएगा एट, बिकॉज जो छोटा आएगा वो आपका ब्रेथ होगा। अगर आप लोग 15 इंटू एट करोगे तो 120, मतलब एरिया कितना आ जाएगा, एरिया आ जाएगा 120। तो चलिए इसी के साथ आपको वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर देना, चैनल के लिए नए हो सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शेयर करना यार, बिकॉज मैं जीएसईबी के बेस्ट कंटेंट्स आपको दे रहा हूँ जीएसईबी लेवल के, और आपको यार इसकी पीडीएफ भी अब मिलने वाली है तो बड़ी अच्छी बात है। टेलीग्राम चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लो यार, ज्वाइन कर लो, और पीडीएफ मैं अपलोड करना स्टार्ट कर चुका हूँ। वीक में एक दो बार मैं कर ही दूंगा, जो भी मैं पढ़ाऊंगा उसका सारा मटेरियल आपको वहां पर दे दूंगा ताकि आपको एक कोविड वाली सिचुएशंस में आपको प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए इसी के साथ वीडियो एंड करेंगे। Thank You So Much for watching.